नमस्कार सभी को रमजान की बहुत सारी बहुत सारी मुबार्ख यहां पर मैं तीन टिप्स दूँगी कि जो भी रमजान के जो भी पास्टिंग करते हैं तो उन्हीं सारे मेरे भाई भेनों के लिए तो आप अपना जब भी सबसे जरूरी चीज है कि जब आप अपना रमजान जो भी है उसे जब आप खुलने लगते हैं तो उसके लिए उस टाइम आप यह तीन चीज़ें जरूर अपनी डाइट में इंक्लियूर केजिए क्या आपने सारा दिन से कुछ खाया पिया नहीं होता तो आप सबसे पहले तो को नीमबू पानी अपनी डाइट में आड कीजिए वह आपको हेल्प करेगा और सेकिंड तिंग कि आप जो डेट्स होते हैं जो खजूर होते हैं वह एक जरूर कंजूम कीजिए और उसके है अब एकदम से आप अगर बहुत सारा क्योंकि मैंने देख रहा है कि जो फ्लाटर होता है वह बहुत हैवी मिल्स वाला होता है तो आप प्लीज अगर 10 मिनिट का रहते हैं तो आपकी बाडी समझ पाएगी कि आप फूड आ रहा है और वह उसको दस मिनिट में वह पांच म आपका बैलन्स हो जाएगा और उसके बाद आप 10-15 मिन बाद मिल डालेंगे तो वह आपको बहुत जादा बेनेफिशल होगा जैसे कि आप अल्ला ताला की पूरा दिन उसमें रहे हैं तो अगर आप ये शाम को अपने साथ ये भी एक अच्छा टिप्स आप फॉलो करते है तो आपका कम्प्लीट बहुत अच्छा रमजान जाएगा हेल्थ वाइस भी और आपके जो रिच्वल है उसके वाइस भी तो ये मेरे टिप है रमजान के लिए तो प्लीज आप निमो पानी से स्टार्ट केजिए फिर डेट लेजिए और 10-50 मिनिट का रिस देके फिर ही मी अच्छा कि परभाई पानी पीजें कि सारा दिन से आपने कुछ खाया निये है आपके शॉक्त मैं चले कुछ़ लोगों को पता होता है कि उनको ढालादीट के उसको चलते हैं और कुछ लोगों को पता नहीं होता तो इससे मैं आपको डराने एक सञ़कर एक भी चांसे होत जैसे मुझे अभी नहीं पता मेरी बॉडी में क्या कमिया है और क्या नहीं है तो प्लीज आप जो भी खाई है पीए शिप सब करके लीजिए बाइट करके लीजिए और आराम से बैट के पेशन्सली खाईए तो आपका जो एकदम से शूट अप नहीं होगा जो आपका सब्सक्राइए और डेट है वो बैट के आप अराम से खाई है तो इससे भी आपको पैदा होगा खड़े होके आप एकदम से फटावट फटावट खाएंगे तो एकदम से शूट अप हो सकती है आपकी शूट लेवल्स और जो भी है बॉडी में एलेक्ट्रोलाइट इंब के बेनिफिट्स भी देखेंगे जैसे आप अल्ला ताला की कॉफी में अच्छी डीक्स आप मेंशन करा रहे हैं ऐसी आप अपनी हेल्थ की नोट बुक में भी अच्छी चीज़ें आप नोट करेंगे खुछ से तो बहुत बहुत मुबार्यक पिर से मेरी तरफ से मिलेंगे अब अपनी नेक्स वीडियो में यूटिव फिटर्स के तरफ से बाबाई ठेक क्यार